वेलकम टू माई चैनल आज मैं आपको रीजनिंग से रिलेटेट कुछ फीगर बेस रिलेटेट अधारीद कुशन है जिसमें आपको फीगर से संबंदित पैटर्ण को समझना है और उसमें से चार आपसन में से एक आपका सही होगा तो यहां पर कोशन दिया हुआ है का फीगर दिया हुआ है पहले फीगर में बॉक्स के अंदर एक सर्किल दिया हुआ है और इस साइड एक स्टार बना हुआ है साइड एक डार्क सर्किल बना हुआ है तो इसके दूसरे रेसियों के फॉर्म में यहां पर क्या हुआ है कि उसमें आउटर मलक की दोनों साइड म दो dark side बने हुए हूँ, अब इसके अंदर वाले portion का just opposite ज़स्ट स्टार के opposite यहां पे हमने इसका circle बाहर कर दिया", इस तरीके से pattern बाहर हुआँ, अब यहां पे यह जो number है इसको उठा के इस side कर दिया है, यानि की इसकी direction को change कर दिया, जो left में थी उसको right में कर दिया जो उपर था वो नीचे कर दिया तो left वाला portion right में आ गया उपर वाला portion नीचे आ गया लेकिन सर्थ यह कि जो अंदर वाला जो भागता वो उसके नीचे आ गया और उसकी जगह पर replace करके वो हाँ पर चला गया तो यहाँ पर replace वाला भी concept चला है तो यानि कि अगर हमें star को अंदर लेना है तो इसको उठा के बाहर करना होगा तो यह बाहरी side आ गया अब यहां पी यह जो left में है इसे right में कर दो तो यह star हो गया इधर और यह जो dark circle वो इधर हो गया तो यह इन दोनों में यह pattern लग रहा है अब इसमें second वाले में देखिए क क्या हो रहा है यहां पर देखिए क्या हो रहा है यह star बना हुआ है यहां पर यह दिया हुआ है अब इस option में यहां पर क्या रिलेट करेगा इस फीगर के कोई यह रिलेट शो रहा है जैसे कि इस वह रहा है तो धूर जो बढल की दोनों का आउटर एरिया में इस फिगर यहां पर उसके बाद दूसरे बिए में सिंगल में आ गया यानि कि दो फिगर आउट साइड में है और एक फिगर अंदर है तो आप दूसरे साइड रेशियों में क्या हो रहा है कि दो फिगर अंदर कर दिया गया और एक फिगर बाहर कर दिया गया जिस फिगर को बाहर किया गया है वो उसकी जगह पे रिप्लेस होके वो बाहर वाला फिगर अंद बजिट लेते हैं तो हमें कौन सा भीगर इसको हमें अटाना पड़ेगा और क्या आएक तो यहां पे दिखेंग कुछ थी व्यक्रिक भीज्त के इसको डार्क कर देते हूं यह डार्क है डार्क स्टार है जो इस तरफ है अब हमें इसको हटा के उपर करना है कहीं भी इसके ज़स्ट अपोजिट होना है अब अपोजिट होने के लिए यहां पर क्या करना होगा यहां पर दो बाहर है तो हमें क्या करना है दोनों को अंदर करना है तो जब दोनों को अंदर करना है तो क्या करना होगा कि अगर हमें इसको बाहर करना है अंदर वाले पोर्चन को अगर जैसे उसमें अंदर वाले पोर्चन को बाहर किया तो उसकी जगह पे रिप्लेस होगा अगर हमें इसको बाहर करेंगे बाहर करने का मतलब what बाहर इसको कर दिया अब ये वाला पॉर्ट संं अदर आ जाएगा और ये वाला भी पूर्ट सं नंदर आ जाएगा तो इस साफसे देखा जाये तो यहाँ पर यहाँ पर एक साइड यह हुआ यहां पर एक साइड यह हुआ, अब यहां पर देखिए इसके जश्ट अपोजिट है, यह ए, बी, सी, डी, चारो ऑफसन में से कौन सा ऑफसन बिलकुल सही है, तो फीगर के कोड़िंग यहां पर इसमें दो फीगर बाहर है, इसमें एक बाहर होगा, कि बिइस पिंदना करना थे एक यहाँ पे भी यही चीज़ से इसमें इसमें करना बिश्चरा दो हैं अगर यह चीज सकहर इसका की सवी एगर इपर आता है और यह प्रूर्चन है अगर इधर जाता है यह अंदर हो जाएगा और एक बहार बहार आ जाएगा कॉछ इसे पॉर्षन है इसमें हाद यह यह बहाला दो बहा है आपको यह समझना है यहां पे डीट मिसको इंदर कर दे और यह वाला जो पॉर्शन इसको अंदर कर दे और यह वाला जो है इधर कर दे तो आपका इस इससे यह रिलेट हो जाएगा इससे यह रिलेट हो जाएगा लेकिन अगर हम इसके कॉर्डिंग चलते हैं तो इसके कॉर्डिंग करने पर यह जो फीगर है यह नीचे रह जाएगा जबकि होना चाहिए अपोजीट तो अपोजीट तो हो नहीं रहा है यह वाला अपोजीट हो रहा है यानि कि यह वाला इसको इधर कर दिया और यह वाले को अंदर कर दिया और यह बाहर कर दिया इस हिसाफ से इसका सी वाला आप्सन इसका सही है अब यहां पे फिगर में से अधारित है इडेंटिफाइद डाइग्राम दैट दा बेस्ट रिप्रेजन्टेटिव दा रिलेशन सीफ एमंग दा क्लासेस गिवन बिलो यहां पे तीन टाइप दिया हुए एक टी दिया हुआ है कॉफी दिया हुआ है अब आपको चाをश्कुटी दो अलग अलग तो अलग मेटेरियल है मटेशल है और ward जो है यह एक तरीके का यह यह पीने वाले पदार्त हैं तो जो पीने वालेता है तो यह 먹 ज़ुँआए वो ड्रिंक के अंदर चाय भी आ जाएगी और ड्रिंक के अंदर कॉफी भी आ जाएगी तो यानि कि आप देखेंगे इसमें से मेरे ख्याल से बी वाला अफसन इसका सही है इस वाले में क्योंकि ड्रिंक के अंदर क्योंकि देखो चाय भी पिया जाता है और कॉफी भी पी जा कर रहे हैं और यह चाय और कॉफी दोनों अलग-अलग मटेरियल है तो जब डोनों अलग-अलग मटेरियल तो नाम अलग-अलग है तो टी यह हो जाएगा यह ती वाला पॉर्शन हो जाए कॉफी वाला हो जाएगा इसलिए इसमें बी वाला आप्सन इसका सही है तो फीगर से संबंदी सवाल था तो थैंक्स पर वाचिंग मैं वीडियो धन्यवाद